हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो उस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक कंप्लीट स्क्वायरिश शेप बनाती हुई नजर आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की पर्सनैलिटी को। और अगर हम चेक करें इनकी फिंगर्स को तो आप यहां पर देखेंगे फिंगर्स के ऊपर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं मौजूद हैं, इनके साथ साथ कुछ आड़ी रेखाएं भी हैं। इस तरह की सीधी खड़ी रेखाएं अगर सभी फिंगर्स पर मौजूद हों तो इन्हें काफी पॉजिटिव माना जाता है। इस तरह की रेखाएं होने से नेटिव मिलनसार स्वभाव का होता है। लेकिन इसके बिल्कुल विपरीत अगर ऐसी आड़ी रेखाएं भी मौजूद हों तो यह नेटिव को अग्रेसिव नेचर का बनाती हैं, जिसकी वजह से नेटिव का जो स्वभाव है थोड़ा सा गुस्सैल हो सकता है। अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने सर्कल में लोगों के साथ मनमुटाव रहने की संभावना इस तरह की रेखाएं होने की वजह से बढ़ जाती हैं। अगर हम बात करें फिंगर्स की लंबाई की तो आप यहां पर देखेंगे इनकी शनि फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट और अच्छी लेंथ में नजर आ रही है। शनि फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफी डिसिप्लिन वाला होगा। ऐसे व्यक्ति जिनकी शनि फिंगर स्ट्रांग हो, काफी मेहनती नेचर के होते हैं, अनुशासन प्रिय होते हैं, न्याय प्रिय होते हैं, तो इस फिंगर का लंबाई में होना और थिक होना अच्छी बात मानी जाती है। और अगर हम बात करें इनकी इंडेक्स फिंगर की, यानी यह जो बृहस्पति गुरु की फिंगर है, अगर यह फिंगर लंबाई में हो, थिकनेस में अच्छी हो, यहां से आप देख सकते हैं काफी थिक फिंगर है। अगर यह फिंगर लंबाई और थिकनेस में अच्छी हो तो ऐसे नेटिव की नॉलेज बहुत अच्छी होती है, नॉलेजेबल पर्सनैलिटी, उसी के साथ साथ काफी अच्छी लीडरशिप क्वालिटीज भी ऐसे व्यक्ति के भीतर रहती हैं। ऐसे नेटिव धर्म को मानने वाले होते हैं, स्पिरिचुअल टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है। बात करते हैं इनकी नामिका उंगली की, यानी कि सूर्य की फिंगर। यहाँ पर सूर्य फिंगर मीडियम लेंथ में है, जिसकी वजह से एक अच्छा सोशल सर्कल ऐसे नेटिव का रहता है। क्रिएटिविटी का लेवल भी अच्छा रहता है, क्रिएटिव टाइप की पर्सनैलिटी, आर्टिस्टिक क्वालिटीज, ये सभी खूबियाँ व्यक्ति के भीतर रहती हैं। आगे बात करते हैं इनकी सबसे छोटी फिंगर की, यानी कि मरकरी फिंगर। ये जो फिंगर है मरकरी की फिंगर कहलाती है। अगर यह फिंगर अच्छी लंबाई में हो तो नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी अच्छे रहते हैं। कम्युनिकेशन स्किल्स के साथ साथ इस फिंगर का स्ट्रेट होना नेटिव के बिजनेस एक्यूमेन को भी इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति बिजनेस करने में भी काफी काबिल होते हैं, धन की अहमियत को समझते हैं, धन को किस तरह से कमाना है, किस तरह से एक्युमुलेट करना है, इन सब चीजों में नेटिव की रुचि अच्छी रहती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं फिंगर्स के बाद इनके माउंट्स को। फिंगर्स में एक चीज और नोट करने वाली है, यहाँ पर बेस फैलेंजेस में बिल्कुल भी गैप आपको नजर नहीं आ रहे होंगे। फिंगर्स बिल्कुल आपस में सटी हुई, जो अच्छी मनी मैनेजमेंट को इंडिकेट करती हैं। ऐसे व्यक्ति धन की अहमियत को समझते हैं, धन को किस तरह से खर्च करना है, किस तरह से इन्वेस्ट करना है, इस चीज में भी काफी कुशल होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो यहाँ पर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की एक रेखा बन रही है, जिसमें आप देखेंगे इनका गुरु माउंट, इनका शनि माउंट और सूर्य माउंट, तीनों को काफी अच्छी स्पेस मिलती हुई। यहाँ से ये हल्का सा नीचे की तरफ लो सेट होता हुआ मरकरी, लेकिन ओवरऑल मरकरी यहाँ पर वीक नहीं है, क्योंकि ये एरिया अगर आप देखोगे तो ऊपर की तरफ उभरा हुआ भी आपको नजर आएगा। मरकरी माउंट अगर उभरा हुआ हो तो ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी अच्छे रहते हैं। तो ओवरऑल यहाँ पर मरकरी बेशक थोड़ा सा लो सेट है, थोड़ी शाई नेचर इनको दे सकता है, लेकिन बिजनेस एक्यूमेन और कम्युनिकेशन स्किल्स में कोई भी दिक्कत नजर नहीं आ रही। सूर्य की बात की जाए तो सूर्य पर्वत यहाँ पर कमजोर होता हुआ, सूर्य पर्वत के बिल्कुल नीचे इनकी हार्ट लाइन के ऊपर एक तिल का चिन्ह भी बनता हुआ, जो हार्ट की हेल्थ के लिए ज्यादा अच्छा नहीं माना जाता। इस तरह का ब्लैक कलर का तिल अगर किसी व्यक्ति की हृदय रेखा के ऊपर हो तो ओल्ड एज में चलकर हृदय से संबंधित दिक्कतें, ब्लड प्रेशर जैसी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। और उसी तरह की यहाँ पर एक आइलैंड की फॉर्मेशन भी बनती है हार्ट लाइन के ऊपर, जो नेगेटिव रिजल्ट देती है। तो इन्हें अपनी हेल्थ का आगे चलकर थोड़ा अधिक ध्यान देने की जरूरत रहेगी। और सूर्य पर्वत के वीक होने की वजह से यश मिलने में कमी रहती है और मेल मेंबर्स की सोसाइटी में से मेल मेंबर्स की सपोर्ट थोड़ी सी कम हो जाती है। मेल मेंबर्स की तरफ से मिलने वाले सुखों में कमी रह सकती है अगर सूर्य वीक हो। ऐसे व्यक्ति दूसरों की कितनी भी हेल्प कर लें, कितनी भी मदद कर लें, बदले में कोई तारीफ सुनने को नहीं मिलती, रिवार्ड नहीं मिलता, यश की कमी जिसको हम कह सकते हैं। लेकिन साथ ही साथ एक चीज आपको और नजर आएगी, यहाँ पर एक बारीक रेखाओं से इस तरह से एक त्रिशूल जैसा चिन्ह जो गवर्नमेंट की तरफ से लाभ व्यक्ति को दिलवाता है, पॉलिटिक्स जैसे फील्ड में ऐसे व्यक्ति जा सकते हैं और लेटर एज में चलकर ऐसे व्यक्ति को काफी अच्छा मान सम्मान भी सोसाइटी में मिलता है, जिनके सूर्य पर्वत के ऊपर इस तरह से ट्राइडेंट का चिन्ह बन रहा हो। बात करते हैं इनके शनि की। शनि का जो एरिया है, ये एरिया हल्का सा दबता हुआ फ्लैट टाइप का पर्वत, शनि पर्वत इनका नजर आ रहा है। लाइफ में मेहनत थोड़ी सी अधिक रहती है, लेकिन यहाँ पर भाग्य रेखा मौजूद है, जिसकी वजह से लाइफ में काफी सारी ट्रैवल भी रहेगी और भाग्य भी साथ देगा। आप देखेंगे यहाँ से एक रेखा शुरू हो रही और ये रेखा सीधी डायरेक्ट इस तरह से दो तीन हिस्सों में बंटती हुई यहाँ तक पहुँच रही है। इस वजह से ऐसे व्यक्ति मल्टीटास्किंग होते हैं, एक से ज्यादा तरह के काम करने की काबिलियत इनके भीतर रहती है। लंबी दूरी की यात्राएँ ऐसी रेखाएँ चंद्र पर्वत से उठने की वजह से रहती हैं और लाइफ में धन की कमी नहीं होती। बेशक थोड़े से अप्स एंड डाउन्स इनको टॉलरेट करने पड़ सकते हैं, लेकिन ओवरऑल काफी अच्छी इनकम जनरेट करने में भी ऐसे नेटिव कामयाब रहते हैं। बात करते हैं हम इनके बृहस्पति यानी गुरु पर्वत की। यह जो एरिया है गुरु का एरिया कहलाता है। यहाँ पर आपको एक आड़ी रेखा नजर आएगी इस तरह की। पूरी तरह से बनने वाला यह रिंग ऑफ सोलोमन कंप्लीट नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे इस तरह की ओवरलैपिंग और ये पूरी तरह से दूसरे सिरे तक नहीं पहुँच रहा। एक रिंग ऑफ सोलोमन कुछ इस तरह से बनता है, आपको बनाकर दिखाना चाहूँगा। यहाँ से शुरू होकर दूसरे सिरे तक चला जाए, इसको हम गुरु वलय कहते हैं। ऐसा कंप्लीट गुरु वलय किसी व्यक्ति को संन्यासी भी बना सकता है, लेकिन यहाँ पर यह अधूरा बन रहा है। तो स्पिरिचुअलिटी की तरफ रुचि तो रहेगी, लेकिन साथ ही साथ यह गुरु वलय नेटिव को समाज में खूब मान सम्मान भी दिलवाता है। ऐसे व्यक्ति समाज में दूसरों को राह दिखाने का काम करते हैं, काफी अच्छी नॉलेज इनकी रहती है, जिनके बृहस्पति पर्वत पर गुरु वलय जैसा चिन्ह हो, बेशक अधूरा ही क्यों ना हो, इसके प्रभाव तब भी देखने को मिलते हैं। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट की। आप देखेंगे हार्ट की लाइन काफी अच्छी लंबाई में, एक अच्छे कर्व में सीधा बृहस्पति माउंट तक पहुँचती हुई यह रेखा इंडिकेट करती है कि ऐसे नेटिव काफी लॉयल एंड ऑनेस्ट होते हैं, दूसरों की मदद करने वाली नेचर और साथ ही साथ केयरिंग टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। हार्ट लाइन में कोई मेजर इशू नहीं है। यहाँ पर इस तरह की चिन्ह बनना हार्ट की हेल्थ को तो कमजोर करते हैं, लेकिन साथ ही साथ इमोशनल सेटबैक्स देने का काम भी करते हैं।
ओवरऑल हार्ट की लाइन में इस फ्रंट एरिया में कोई बड़ी दिक्कत नहीं है, लेटर एज में चलकर थोड़ी दिक्कतों का सामना इनको करना पड़ सकता है। माइंड लाइन की अगर हम बात करें तो एक लंबी मस्तिष्क रेखा एक शार्प माइंड की तरफ इशारा करती है। ऐसे व्यक्ति का दिमाग काफी तेज होता है, मेमोरी काफी अच्छी रहती है, काफी प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी इनकी इस लाइन से नजर आ रही है। बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ की। आप देखेंगे लाइफ की लाइन कुछ इस तरह से काफी अच्छी लंबाई में, जो एक लंबी एज को इंडिकेट करती है, लगभग 80 के आसपास की एज, लेकिन बीच में यहाँ पर आकर एक आपको आइलैंड का चिन्ह बनता हुआ भी नजर आएगा। इस तरह की जो चिन्ह रहती हैं यह नेगेटिव प्रभाव देने वाले होते हैं। इसी तरह का आइलैंड का चिन्ह आपको इनकी हार्ट लाइन के ऊपर भी नजर आ रहा होगा, जो लगभग 65 से 70 के आसपास की एज में इन दोनों एरियाज में इस तरह का चिन्ह बनना हेल्थ को कमजोर करेगा। खासतौर पर 65 की एज के बाद इन्हें अपनी हेल्थ का ध्यान रखना होगा और आगे एज आगे बढ़ने की संभावनाएं भी हैं, क्योंकि लंबी लाइफ की लाइन है तो एज 80 के आसपास रहने की संभावनाएं, लाइफ में काफी स्ट्रेस रहने की संभावनाएं भी रहेंगी, जिसका कारण इनके चंद्र पर्वत पर बहुत सारी रेखाओं का होना। चंद्र पर्वत पर जितनी ज्यादा रेखाएं होंगी उतना ज्यादा तनाव नेटिव को सहन करना पड़ता है। तो यहाँ पर ये स्ट्रेस लाइंस हैं, ट्रैवल लाइंस हैं, काफी ट्रैवल लाइफ में है, काफी सारा तनाव, काफी स्ट्रेस भी इनको अपनी लाइफ में झेलना पड़ सकता है। उसके अलावा इस एरिया पर, राहु एरिया पर काफी सारी रेखाओं का होना भी नेटिव को स्ट्रेस देता है। इन्हें हम स्ट्रेस लाइंस का नाम देते हैं, जो बिल्कुल इस तरह से आड़ी टेढ़ी रेखाएं हमारी हथेली के बिल्कुल मध्य भाग में चल रही हों। बात करते हैं इनके शुक्र पर्वत की। शुक्र पर्वत का एरिया काफी उभरा हुआ, काफी प्रोमिनेंट, लेकिन इसके ऊपर ज्यादा रेखाएं होना मैरिड लाइफ में इंस्टेबिलिटी को दर्शाता है। कई बार मैरिज में डिले होना और कई बार नो मैरिज के चांसेस भी रहते हैं। जब इस तरह शुक्र वलय, यो वलय है, जो गुरु वलय है हाथ में बन रहा हो, शुक्र पर्वत के ऊपर बहुत सारी आड़ी और तिरछी रेखाएं हों, तब कई बार इस तरह के चांसेस भी बन जाते हैं कि ऐसे नेटिव लाइफ में मैरिज ही नहीं करवाते और अनमैरिड रह जाते हैं। तो इस तरह की संभावनाएं भी रह सकती हैं। ओवरऑल वीनस का यानी कि शुक्र पर्वत का उभरा हुआ होना हमारी लाइफ में मिलने वाली सुख सुविधाओं को भी इंडिकेट करता है। ऐसे व्यक्ति को लाइफ में हर तरह की सुख सुविधाएं हासिल हो जाती हैं। और ओवरऑल अगर देखा जाए तो इनका बृहस्पति जो माउंट है वो काफी अच्छा है। बृहस्पति पर्वत जो है उभरा हुआ है, जिस वजह से काफी समझदार टाइप की नेचर, काफी नॉलेजेबल टाइप की पर्सनैलिटी इनकी इनके इस गुरु पर्वत के जरिए देखी जा सकती है। और जो शुक्र है वो भी नॉलेज के कारक हैं, तो दोनों माउंट यहाँ पर उभरे हुए, जिस वजह से काफी नॉलेजेबल पर्सनैलिटी इनकी रहने वाली है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो।